गेहूं के निर्याद पर बैन लगने के बाद अब गेहूं उत्पादगों को दोहरी मार जेलनी पड़ रही है एक तरफ मौसम की मार दूसरी तरफ अब नुकसान हो रहा है मौसम की मार की बज़ा से सुखा पढ़ने से जहां दाने का कार छोटा रहे गया और फसल कम हुई वहीं अब सरकार ने निर्याद पर प्रतिबंद लगा दिया है इससे किसानों को प्रतिक इंटल 300 से 400 रुपे का नुकसान हो रहा है हलांकि सरकार ने 31 माई तक अब प्रोक्यूर्मेंट की विंडो बढ़ा दी है लेकिन किसान, किसान संग्ठन और राजनितिक पार्टियां केंदर सरकार से आगरे करही है कि वो तुरंथ एक्सपोर्ट पर लगाया गया बेन तुरंथ हटा दे ताकि किसानों को ज्यादा मुनाफ़ा हो अचली जो बैन लगा है एक तो ये बात है कि लोगों को इसका बाहरी नुक्सान उठाना पड़े गया जैसे बैन लग गया अवकान का बंद होगी घरों में पड़ी है गड़ान में पड़ी है जब लोगों की डिमाड बढ़नी नहीं के रेट में बेचनी है तो अचपट का मतलब तो यह आए कि जाए घ्रोंड क्यों नहीं कर रहे क्योंके हमारी स्ट्रेम जाड़ी कम है पैदावार कम हुई है जब पैदावार कम हुई है हमारी जो अजनसी एनों ने ख्रीददारी लगतर करनी चाहिए तांके जो गरीब बंदा लेट फिट आ रहे है या कोंट्रेक्ट वेस्ट पे जो इंपलाईज आए या कोई धाड़ी धार बंदा वो उसका पैसा लेट आता अगर उसको आप दोबारे ये गड़ाओं से निकाल के महगे भाव में बेचेंगे तो गरीब का नुक्सान होएगा और जो हरास्मेंट किसान की वो भी बढ़ती चल जाएगी इसलिए हम चाहते हैं कि ये इसका बैन हटना चाहिए तो आपके चैनल के मादियों से मैं सरकार अब की बार एक तरफ जहां मौसम की मार की वज़ा से खराब मौसम और सुखा पढ़ने से किसानों को अत्पादन कम हुआ है वहीं अभी तक राजी और केंदर सरकार ने किसानों को मौज़ा देने की घोशना नहीं की है कैमरा प्रसन अमन गुप्ता के साथ मंजीत सहगल े मौसम हरा प्रसन अमन फ्रसन अमने से खराब मौसम और के साथ मौसम फोड़ने जहीं चांट